30 जुलाई उन्नीस सौ सतासी को गांधी जी के श्रीलंका जाने और भारत श्रीलंका समझौते पर हस्ताक्षर करने के एक दिन बाद विजेता रोहाना नामक एक गार्ड ने अपनी राइफल से उनके कंधे पर वार किया। गांधी जी की त्वरित प्रतिक्रिया ने उन्हें चोट लगने से बचा लिया। इसके बाद गार्ड को उसके सुरक्षाकर्मियों ने खींच लिया। गार्ड ने कहा कि उसका इरादा गांधी जी को मारने का था क्योंकि उन्होंने श्रीलंका को नुकसान पहुंचाया था। विजयमुनि को हमले के लिए ढाई साल की कैद हुई थी। गांधी ने बाद में इस घटना के बारे में कहा, जब मैं गार्ड ऑफ ऑनर का निरीक्षण कर रहा था और जैसे ही मैं एक व्यक्ति के पास से गुजरा, मैंने अपनी आंख के कोने से कुछ हलचल देखी। मैं प्रतिक्रिया स्वरूप थोड़ा सा नीचे झुक गया। मेरे झुकने से वह मेरे सिर से चूक गया और प्रहार का आघात मेरे बाएं कान के नीचे कंधे पर लगा।
पद संभालने के तुरंत बाद गांधी ने अकाली दल के उन नेताओं को रिहा कर दिया जो इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्रित्व काल के दौरान उन्नीस सौ चौरासी के ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद से जेल में बंद थे। उन्होंने All India Sikh Students Federation पर से प्रतिबंध हटा दिया और उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों की जांच दायर की। उन्होंने पंजाब समस्या का समाधान खोजने के लिए अकाली दल के वरिष्ठ नेताओं के साथ बंद कमरे में बैठक भी की। अकाली विरोध के बावजूद जनवरी उन्नीस सौ पचासी में गांधी ने अकाली नेता एच एस लोंगोवाल के साथ राजीव लोंगोवाल समझौते पर हस्ताक्षर किए। पंजाब का राज्य विधानसभा चुनाव सितंबर उन्नीस सौ पचासी में निर्धारित था, लेकिन लोंगोवाल की मृत्यु हो गई और उनकी जगह सुरजीत सिंह बरनाला ने सरकार बनाई, जिन्होंने सरकार बनाई। दो साल बाद उन्नीस सौ सतासी में बरनाला ने कानून और व्यवस्था के खराब होने के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया, जिसके कारण राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो गया।
मई 1988 में गांधी ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर को हथियारों और बंदूकधारियों से खाली कराने के लिए ऑपरेशन ब्लैक थंडर शुरू किया। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड और विशेष कार्रवाई समूह नामक दो समूह बनाए गए। उन्होंने 10 दिनों की घेराबंदी में मंदिर को घेर लिया, जिसके दौरान चरमपंथियों के हथियार जब्त कर लिए गए। कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने कहा, ऑपरेशन ब्लैक थंडर ने पंजाब में शांति लाने के लिए कड़ी कार्रवाई करने की rajiv gandhi सरकार की इच्छाशक्ति को प्रभावी ढंग से प्रदर्शित किया।
गांधी जी के प्रधानमंत्रित्व काल में पूर्वोत्तर भारत में विद्रोह में वृद्धि हुई। मिजो नेशनल फ्रंट ने मिजोरम के लिए आज़ादी की मांग की। उन्नीस सौ सतासी में गांधी ने इस समस्या का समाधान किया। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश को उन राज्यों का दर्जा दिया गया जो पहले केंद्र शासित प्रदेश थे। गांधी ने असम आंदोलन को भी समाप्त कर दिया, जो बांग्लादेशी मुसलमानों के कथित अवैध प्रवास और अन्य बंगालियों के उनके राज्य में आप्रवासन के विरोध में असमिया लोगों द्वारा शुरू किया गया था, जिससे असमिया वहां अल्पसंख्यक हो गए थे। उन्होंने 15 अगस्त उन्नीस सौ पचासी को असम समझौते पर हस्ताक्षर किए। समझौते के अनुसार उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ इकसठ के बीच राज्य में आने वाले विदेशियों को पूर्ण नागरिकता दी गई, लेकिन उन्नीस सौ इकसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच वहां आने वालों को अगले दस वर्षों तक वोट देने का अधिकार नहीं मिला।
गांधी ने रॉकवेल इंटरनेशनल के पूर्व कार्यकारी सैम पित्रोदा को सार्वजनिक सूचना बुनियादी ढांचे और नवाचार पर अपने सलाहकार के रूप में नियुक्त किया।
गांधी के कार्यकाल के दौरान सार्वजनिक क्षेत्र की दूरसंचार कंपनियों एमटीएनएल और वीएसएनएल का विकास हुआ। पित्रोदा के अनुसार दूरसंचार सेवाओं के प्रसार की अपनी योजना को छोड़ने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियों के दबाव का विरोध करने की गांधी की क्षमता भारत के विकास में एक महत्वपूर्ण कारक रही है। समाचार वेबसाइट वन india के मुताबिक करीब 20 साल पहले टेलीफोन को अमीरों के इस्तेमाल की चीज माना जाता था, लेकिन इसे ग्रामीण जनता तक पहुंचाने का श्रेय rajiv gandhi को जाता है। पित्रोदा ने यह भी कहा कि भारत के टेलीफोन नेटवर्क के विस्तार की उनकी योजना गांधी के राजनीतिक समर्थन के कारण सफल हुई। पित्रोदा के अनुसार 2007 तक वे हर महीने 6 मिलियन फोन जोड़ रहे थे। गांधी जी की सरकार ने पूरी तरह से असेंबल किए गए मदरबोर्ड के आयात की भी अनुमति दी, जिससे कंप्यूटर की कीमत कम हो गई। कुछ टिप्पणीकारों के अनुसार सूचना प्रौद्योगिकी आईटी क्रांति का बीज भी rajiv gandhi के समय में ही बोया गया था।
rajiv gandhi के वित्त मंत्री वीपी सिंह ने सरकार और राजनीतिक भ्रष्टाचार के बारे में समझौतापरक विवरण उजागर किया, जिससे कांग्रेस नेता घबरा गए। रक्षा मंत्रालय में स्थानांतरित होकर सिंह ने बोफोर्स घोटाले के रूप में जाने जाने वाले मामले का खुलासा किया, जिसमें लाखों अमेरिकी डॉलर शामिल थे और भारतीय अनुबंधों के बदले में इतालवी व्यवसायी और गांधी परिवार के सहयोगी ओतावियो क्वात्रोची के माध्यम से स्वीडिश हथियार कंपनी बोफोर्स द्वारा कथित भुगतान शामिल था। घोटाले का पता चलने पर सिंह को पद से बर्खास्त कर दिया गया और बाद में उन्होंने कांग्रेस की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। बाद में गांधी को इस घोटाले में व्यक्तिगत रूप से फंसाया गया जब द हिंदू अखबार के नरसिम्हन राम और चित्रा सुब्रमण्यम ने जांच जारी रखी, जिससे एक ईमानदार राजनेता के रूप में उनकी छवि को नुकसान पहुंचा। 2004 में उन्हें मरणोपरांत इस आरोप से मुक्त कर दिया गया।
जुलाई 2005 में एक साक्षात्कार में वीपी सिंह ने बताया कि rajiv gandhi के साथ उनका मतभेद बोफोर्स सौदे के कारण नहीं, बल्कि एचडीडब्ल्यू सौदे के कारण था। 1981 में जर्मन कंपनी एचडीडब्ल्यू के साथ हस्ताक्षरित एक अनुबंध के सौजन्य से भारत सरकार एचडीडब्ल्यू द्वारा जर्मनी में निर्मित दो तैयार पनडुब्बियों और सीकेडी फॉर्म में दो पनडुब्बियों को मझगांव गोदी में असेंबल करने के लिए खरीदने पर सहमत हुई थी। वीपी सिंह को जर्मनी में भारतीय राजदूत से एक टेलीग्राम मिला था, जिसमें कहा गया था कि एचडीडब्ल्यू पनडुब्बी सौदे में एक भारतीय एजेंटों को कमीशन मिला था। उन्होंने rajiv gandhi को इस बारे में बताया और जांच बैठाई। इससे मतभेद पैदा हो गए और वीपी सिंह ने कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया।
नवंबर 2013 में रिलीज हुई अपनी किताब unknown facets of rajiv gandhi, Jyoti Basu और इंद्रजीत गुप्ता में पूर्व सीबीआई निदेशक डॉक्टर एपी मुखर्जी ने लिखा था कि गांधी चाहते थे कि रक्षा आपूर्तिकर्ताओं द्वारा भुगतान किया गया कमीशन विशेष रूप से कांग्रेस पार्टी के चल रहे खर्चों को पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। मुखर्जी ने कहा कि गांधी ने 19 जून उन्नीस सौ नवासी को प्रधानमंत्री के आवास पर दोनों के बीच एक बैठक में अपनी स्थिति स्पष्ट की। मई 2015 में भारतीय राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कहा कि यह घोटाला एक मीडिया ट्रायल था क्योंकि कोई भारतीय अदालत नहीं अभी तक इसे एक घोटाले के रूप में स्थापित किया गया है।
नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में श्वाइजर इलस्ट्रेटर पत्रिका ने इमेल्डा मार्कोस और तीसरी दुनिया के देशों के चौदह अन्य शासकों द्वारा गुप्त खातों में रखे गए काले धन पर एक लेख प्रकाशित किया। मैकिन्से को एक स्रोत के रूप में उद्धृत करते हुए लेख में कहा गया है कि rajiv gandhi के पास स्विट्जरलैंड में गुप्त भारतीय खातों में दो दशमलव पाँच बिलियन स्विस फ्रैंक थे। भारत में विपक्षी दलों के कई नेताओं ने श्वाइजर इलस्ट्रेटर लेख का हवाला देते हुए इस मुद्दे को उठाया। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में अमल दत्ता ने इस मुद्दे को भारतीय संसद में उठाया। लोकसभा अध्यक्ष शिवराज पाटिल ने rajiv gandhi का नाम कार्यवाही से निकाल दिया। दिसंबर दो हज़ार ग्यारह में सुब्रमण्यम स्वामी ने केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक को लेख का हवाला देते हुए पत्र लिखा और उनसे नेहरू गांधी परिवार के काले धन खातों पर कार्रवाई करने के लिए कहा। उनतीस दिसंबर दो हज़ार ग्यारह को राम जेठमलानी ने राज्यसभा में इस मुद्दे का अप्रत्यक्ष संदर्भ दिया और इसे शर्म की बात बताया कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्रियों में से एक का नाम स्विस पत्रिका द्वारा लिया गया था। इस पर हंगामा हुआ और सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी के सदस्यों ने टिप्पणी वापस लेने की मांग की।
उन्नीस सौ बानवे में भारतीय समाचार पत्रों टाइम्स ऑफ india और द हिंदू ने रिपोर्ट प्रकाशित की जिसमें आरोप लगाया गया कि rajiv gandhi को केजीबी से धन प्राप्त हुआ था। रूसी सरकार ने इस खुलासे की पुष्टि की और सोवियत वैचारिक हित के लिए आवश्यक भुगतानों का बचाव किया। अपनी उन्नीस सौ चौरानवे की पुस्तक the state within a state में पत्रकार येवगेनिया अल्बेट्स और कैथरीन फिट्ज़पैट्रिक ने उन्नीस सौ अस्सी के दशक में केजीबी के प्रमुख विक्टर चेब्रिकोव द्वारा हस्ताक्षरित एक पत्र का हवाला दिया। पत्र में कहा गया है कि केजीबी ने गांधी के साथ संपर्क बनाए रखा, जिन्होंने एक नियंत्रित फर्म के वाणिज्यिक लेनदेन से अपने परिवार को होने वाले लाभ के लिए केजीबी के प्रति आभार व्यक्त किया। इस चैनल से प्राप्त धन का एक बड़ा हिस्सा उनकी पार्टी का समर्थन करने के लिए इस्तेमाल किया गया था।
अल्बार्ट्स ने बाद में कहा कि दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में चेब्रिकोव ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी सहित rajiv gandhi के परिवार के सदस्यों को भुगतान करने के लिए सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी की केंद्रीय समिति से प्राधिकरण मांगा था।
भुगतान एक प्रस्ताव द्वारा अधिकृत थे और यूएसएसआर मंत्रिपरिषद द्वारा समर्थित थे और 1971 से भुगतान किया गया था। दिसंबर 2001 में सुब्रमण्यम स्वामी ने दिल्ली उच्च न्यायालय में एक रिट याचिका दायर की। मई 2002 में अदालत ने सीबीआई को आरोपों की सच्चाई का पता लगाने का आदेश दिया। दो साल के बाद सीबीआई ने अदालत को बताया कि रूस पंजीकृत एफआईआर के बिना ऐसे प्रश्नों पर विचार नहीं करेगा।
rajiv gandhi की आखिरी सार्वजनिक बैठक 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को मद्रास, वर्तमान चेन्नई, से लगभग 40 किलोमीटर 25 मील दूर एक गांव श्री पेरम्बदूर में हुई थी, जहां श्री पेरम्बदूर लोकसभा कांग्रेस उम्मीदवार के लिए प्रचार करते समय उनकी हत्या कर दी गई थी। रात दस बज के दस मिनट बजे एक महिला जिसकी पहचान बाद में थेनमोझी राजारत्नम के रूप में हुई, जो Liberation Tigers of Tamil Eelam की सदस्य थी, सार्वजनिक रूप से गांधी जी के पास पहुंची और उनका अभिवादन किया। फिर वह उसके पैरों को छूने के लिए नीचे झुकी और अपनी पोशाक के नीचे 700 ग्राम 1.5 पाउंड आरडीएक्स विस्फोटकों से भरी बेल्ट में विस्फोट कर दिया।
विस्फोट में गांधी, राजारत्नम और कम से कम चौदह अन्य लोग मारे गए। हत्या की तस्वीर एक 21 वर्षीय स्थानीय फोटोग्राफर ने ली थी, जिसका कैमरा और फिल्म घटनास्थल पर पाए गए थे। विस्फोट में हरिबाबू नाम के कैमरामैन की मौत हो गई, लेकिन कैमरा सुरक्षित रहा। गांधी के क्षत विक्षत शरीर को पोस्टमार्टम, पुनर्निर्माण और लेप लगाने के लिए हवाई मार्ग से नई दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ले जाया गया। 24 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को गांधी जी का राजकीय अंतिम संस्कार किया गया। इसका सीधा प्रसारण किया गया और इसमें 60 से अधिक देशों के गणमान्य व्यक्तियों ने भाग लिया। उनका अंतिम संस्कार वीरभूमि में उनकी मां इंदिरा गांधी, भाई संजय गांधी और दादा जवाहरलाल नेहरू की समाधि के पास यमुना नदी के तट पर किया गया।
न्यायमूर्ति के टी थॉमस द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के फैसले ने पुष्टि की कि गांधी की हत्या लिट्टे प्रमुख प्रभाकरण द्वारा श्रीलंका में भारतीय शांति सेना आईपीकेएफ भेजने और श्रीलंकाई तमिलों के खिलाफ आईपीकेएफ के अत्याचारों से उत्पन्न व्यक्तिगत दुश्मनी के कारण की गई थी। मालदीव में 1988 के सैन्य तख्तापलट को पलटने के लिए गांधी प्रशासन ने पहले से ही पीएलओटीई जैसे अन्य तमिल उग्रवादी संगठनों को नाराज कर दिया था। फैसले में भूख हड़ताल में थिलीपन की मौत और अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी में एक जहाज में बारह लिट्टे कैडरों द्वारा आत्महत्या का भी हवाला दिया गया है। जैन आयोग की रिपोर्ट में rajiv gandhi की हत्या में विभिन्न लोगों और एजेंसियों को संदिग्ध बताया गया है। इनमें मौलवी चंद्रास्वामी पर हत्या के वित्तपोषण सहित संलिप्तता का संदेह था। rajiv gandhi की हत्या के पीछे के पांच सदस्यीय दस्ते की एकमात्र जीवित सदस्य nalini श्रीहरन आजीवन कारावास की सजा काट रही हैं।
चौदह जून उन्नीस सौ इक्यानवे को गिरफ्तार किया गया। उसे और 25 अन्य को 28 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को एक विशेष अदालत ने मौत की सजा सुनाई। अदालत ने 11 मई 1999 को nalini सहित चार दोषियों की मौत की सजा की पुष्टि की। nalini एक करीबी थी लिट्टे कार्यकर्ता का दोस्त, जिसे श्रीहरन उर्फ मुरुगन के नाम से जाना जाता है। इस मामले में एक और दोषी है जिसे मौत की सजा सुनाई गई है। बाद में nalini ने जेल में एक लड़की हरित्रा को जन्म दिया। अप्रैल 2000 में nalini की मौत की सजा को आजीवन कारावास में बदल दिया गया। राजीव की विधवा सोनिया गांधी ने हस्तक्षेप किया और nalini के मां होने के आधार पर क्षमादान मांगा। बाद में ये बताया गया कि गांधी की बेटी priyanka gandhi वारा ने मार्च 2008 में वेल्लोर सेंट्रल जेल में nalini से मुलाकात की थी। nalini को गांधी की हत्या पर अफसोस है और कहा कि असली साजिशकर्ता अभी तक पकड़े नहीं गए हैं।
अगस्त 2011 में भारत के राष्ट्रपति ने मुरुगन और मौत की सज़ा पाने वाले दो अन्य लोगों सुथेंद्र राजा उर्फ संथन और पेरारिवलन उर्फ अरिवु की क्षमादान याचिका को खारिज कर दिया। तीनों दोषियों की फांसी 9 सितंबर 2011 को निर्धारित की गई थी। हालांकि मद्रास उच्च न्यायालय ने हस्तक्षेप किया और उनकी याचिकाओं के आधार पर उनकी फांसी पर आठ सप्ताह के लिए रोक लगा दी। 2010 में nalini ने रिहाई की मांग करते हुए मद्रास उच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी क्योंकि वह 20 साल से अधिक समय जेल में काट चुकी थी। उन्होंने तर्क दिया कि आजीवन कारावास की सज़ा काट रहे कैदियों को भी 14 साल बाद रिहा कर दिया गया। राज्य सरकार ने उनके अनुरोध को अस्वीकार कर दिया।
मुरुगन, संथन और पेरारिवलन ने कहा है कि वे सामान्य अपराधी नहीं बल्कि राजनीतिक कैदी हैं। 18 फरवरी 2014 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने मुरुगन, संथन और पेरारिवलन की मौत की सजा को यह कहते हुए आजीवन कारावास में बदल दिया कि उनकी दया याचिका पर निर्णय लेने में 11 साल की देरी अमानवीय थी। उन पर असर। 19 फरवरी 2014 को तमिलनाडु सरकार ने rajiv gandhi की हत्या के मामले में एजी पेरारिवलन और nalini सहित सभी सात दोषियों को रिहा करने का फैसला किया। भारत सरकार ने इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी, जिसने मामले को संविधान पीठ के पास भेज दिया।
जैन आयोग की रिपोर्ट ने तब विवाद पैदा कर दिया जब उसने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री करुणानिधि पर हत्या में भूमिका का आरोप लगाया, जिसके कारण कांग्रेस ने आई के गुजराल सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया और उन्नीस सौ अट्ठानवे में नए चुनाव कराए।
लिट्टे के प्रवक्ता एंटोन बालासिंघम ने भारतीय टेलीविजन चैनल को बताया, एनडीटीवी की हत्या एक बड़ी त्रासदी, एक स्मारकीय ऐतिहासिक त्रासदी थी जिसका हमें गहरा अफसोस है। दिल्ली में गांधी जी के दाह संस्कार के स्थान पर वीर भूमि नामक एक स्मारक का निर्माण किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी द्वारा rajiv gandhi राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार की स्थापना की गई थी। उनकी मृत्यु के बाद से 21 मई को भारत में आतंकवाद विरोधी दिवस घोषित किया गया है।
अगस्त 2009 में दायर सूचना का अधिकार आरटीआई अनुरोध में पाया गया कि 450 से अधिक सरकारी परियोजनाओं और योजनाओं का नाम गांधी नेहरू परिवार के नाम पर रखा गया है। मई 2012 में जी न्यूज ने बताया कि गांधी के नाम पर 16 सरकारी योजनाएं थीं, जिनमें राजीव आवास योजना और rajiv gandhi उद्यमी मित्र योजना शामिल है। मार्च 2015 में हरियाणा के खेल मंत्री अनिल विज ने कहा कि उस समय भारत में 232 ग्रामीण स्टेडियम थे, जिनमें से 226 का नाम उनके नाम पर रखा गया था। उन्होंने कहा कि सरकार हरियाणा राज्य में उनके नाम पर रखे गए सभी स्टेडियमों का नाम बदलने की योजना बना रही है। विज ने कांग्रेस नेता कुलदीप शर्मा की आलोचना की, जिन्होंने कहा कि यह उनके राष्ट्रीय नेताओं का अपमान था।
भारत में rajiv gandhi के जीवन, विशेषकर उनकी हत्या पर केंद्रित कई फिल्में बनाई गई हैं। इंडियाज राजीव सिमी गरेवाल की उन्नीस सौ इक्यानवे की भारतीय डॉक्यूमेंट्री टेलीविजन श्रृंखला है, जो गांधी की हत्या के बाद रिलीज हुई थी। इसमें उनके जीवन से लेकर उस घटना तक को शामिल किया गया है। हत्या की साजिश पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित करने वाली भारतीय फिल्मों में संतोष सिवन की द टेररिस्ट उन्नीस सौ सत्तानवे, ए एम आर रमेश की साइनाइड दो हज़ार छह, आर के सेल्वमणि की कुट्रापथिरिकाई दो हज़ार सात, जिसमें गांधी की भूमिका में अनुपम खेर हैं। मेजर रवि द्वारा मिशन नब्बे डेज दो हज़ार सात और शूजीत सरकार द्वारा मद्रास कैफे दो हज़ार तेरह में संजय गुरबसानी ने पूर्व प्रधानमंत्री की भूमिका निभाई।
प्रधानमंत्री 2013 की एक भारतीय वृत्तचित्र टेलीविजन श्रृंखला जो एबीपी न्यूज पर प्रसारित हुई और भारतीय प्रधानमंत्रियों की विभिन्न नीतियों और राजनीतिक कार्यकालों को कवर करती है। इसमें rajiv gandhi प्रधानमंत्री बने और शाह बानो एपिसोड में rajiv gandhi का कार्यकाल भी शामिल है। मामला अयोध्या विवाद, rajiv gandhi और बोफोर्स घोटाला और एलटीटीई का उदय और rajiv gandhi की हत्या में मोहित चौहान ने गांधी की भूमिका निभाई।